नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ऑसम वॉलपेपर एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि ऑसम वॉलपेपर एप्लीकेशन क्या है और उसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको ऑसम वॉलपेपर एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। इसके बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन के बारे में जानना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको अबाउट this app का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अबाउट this app के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस जहाँ पर आप इस एप्लीकेशन के बारे में जान सकते हैं। इसके बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन के डाउनलोडिंग देखना चाहते हैं तो गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको फाइव लाख प्लस डाउनलोडिंग देखने को मिल जाती है। और इस एप्लीकेशन के रिव्यू एंड रेटेड देखना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको थ्री हंड्रेड थर्टी वन रिव्यू देखने को मिल जाती है, थ्री प्लस रेटेड देखने को मिल जाती है। इसके बाद गाइस जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ऑसम वॉलपेपर एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ऑसम वॉलपेपर एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है और गाइस यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको कई सारे अलग अलग वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप जिस भी वॉलपेपर को होम स्क्रीन पर सेट करना चाहते हैं उस वॉलपेपर को होम स्क्रीन पर सेट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको कैटेगरी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कैटेगरी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारी कैटेगरी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको एच डी की कैटेगरी देखने को मिल जाती है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको थ्री डी की कैटेगरी देखने को मिल जाती है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको थ्री डी में कई सारे वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको लाइव की कैटेगरी देखने को मिल जाती है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको लाइव की कैटेगरी में कई सारे वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको फ्लूइड की कैटेगरी देखने को मिल जाती है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप जिस भी कैटेगरी के वॉलपेपर को सेट करना चाहते हैं उस कैटेगरी के वॉलपेपर को यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारे वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप जिस भी वॉलपेपर को सेट करना चाहते हैं, होम स्क्रीन पर सेट करना चाहते हैं, उस वॉलपेपर को यहाँ पर आप होम स्क्रीन पर सेट कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैं इस वॉलपेपर को सिलेक्ट करता हूँ। इस वॉलपेपर को सिलेक्ट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप जिस भी वॉलपेपर को सेट करना चाहते हैं उस वॉलपेपर को यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैं इस वॉलपेपर को सिलेक्ट करता हूँ और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको डाउनलोड का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप वॉलपेपर को डाउनलोड करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको सेट वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
सेट वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर वॉलपेपर डाउनलोड हो रहा है और गई जहां पर आपको सेट वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेट वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको होम स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और गई जहां पर आपको लॉक स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहां पर मैं होम स्क्रीन के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। होम स्क्रीन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर वॉलपेपर सेट हो चुका है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से वॉलपेपर को सेट कर सकते हैं।
तो गाइस।
जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से Awesome Wallpaper App के माध्यम से वॉलपेपर को सेट कर सकते हैं। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से Awesome Wallpaper App को यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।